हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks और हमारे पास आ गया है Moto Edge Neo 40, sorry 40 Neo, और इस पे आज हम लोग अप्लाई करने वाले हैं UV Tempered Glass, क्योंकि इस फोन के लिए जो है कर्व डिस्प्ले है और कर्व डिस्प्ले पे आता है UV Tempered Glass जो साइड से कर्व होता है। तो आइए देखते हैं वीडियो में कि किस तरीके से इसको अप्लाई करना है। ओके, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले कंपनी के द्वारा एक प्री अप्लाइड फिल्म देखने को मिल जाएगी आपके फ़ोन के स्क्रीन पर। आपको जस्ट इसको रिमूव कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको रिमूव कर दिया और ये एक प्लास्टिक की फिल्म है जो आपके फ़ोन के स्क्रीन को बिल्कुल भी protection नहीं देगी। और क्योंकि कर्व डिस्प्ले है भाई साहब, तो अगर आपका टेम्पर्ड टूटता है, मतलब सॉरी डिस्प्ले टूटता है, तो पाँच से दस हज़ार रुपया रखा हुआ है उसको बनवाने के लिए। तो भाई UV Tempered Glass use करो और अपने फ़ोन को सिक्योर रखो। फिर यूवी टेम्पर्ड नाप के देख लेना। उसके बाद आपको जो यहाँ पे अप्लाइंग किट मिलता है और एक यूवी ग्लू मिलता है और एक यूवी लाइट मिलता है। इन तीनों चीज़ों का आपको जो है इस्तेमाल करना है। लेकिन सबसे पहले आपको अप्लाइंग किट को खोल लेना है और इसके अंदर आपको डस्ट स्टिकर, वाइप्स और एक क्लोथ मिलता है। तो सबसे पहले आप वाइप का यूज़ करेंगे और वाइप से अपने फ़ोन को बढ़िया से यहाँ पर जो है क्लीन कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं जिस तरह से क्लीन कर रहा हूँ सेम इसी तरीके से आपको अपने फ़ोन के स्क्रीन को जो है क्लीन यहाँ पर करना है। क्लीन करते वक्त ध्यान रखिएगा कि खिड़की, पंखा, दरवाज़ा ये सब चीज़ आप बंद रखेंगे। मेरा खुला हुआ है क्योंकि मुझे लगाने का हैबिट है। अगर आपको भी हैबिट है तो इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि मैंने बहुत सारे UV Tempered Glass अप्लाई किए हैं बहुत सारे डिफरेंट मॉडल पर, तो धीरे धीरे मुझे इस चीज़ का आइडिया हो गया है कैसे करना है। अब ऊपर और नीचे की ओर जहां जहां पे आपको स्पीकर ग्रिल्स देखने को मिले वहां पर जो है ये डस्ट स्टिकर छोटा सा लगा दीजिएगा कोर पर, ताकि यूवी ग्लू जो है वो आपके स्पीकर के अंदर ना जाए। और बाय चांस चला भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, वो 10 मिनट में सूख जाता है। आप उसको सुई की मदद से या सिम इजेक्टर टूल की मदद से बाहर निकाल सकते हैं। मैंने वो भी करके देखा हुआ है, ठीक है। तो अब आप इस फोन के स्क्रीन को फिर से एक बार हल्का सा क्लीन कर लो। अगर इस पर डस्ट पार्टिकल आ गया, मेरे वाले पे आ गया था तो मैंने जो है इसको बढ़िया से क्लीन कर लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम किस तरीके से सफाई के साथ इसको जो है क्लीन कर रहे हैं। और जब तक आपको यकीन ना हो जाए कि पूरी तरीके से क्लीन हो गया है तब तक क्लीन करते रहो, क्योंकि अगर डस्ट पार्टिकल रह गया और आपने यूवी टेम्पर्ड अप्लाई कर दिया तो गया। लिक्विड की बोतल जो है उसके अंदर डबल टेम्पर्ड अप्लाई करने का लिक्विड होता है, तो आपको वो पूरा नहीं उझलना है, ठीक है। फिर बाहर बहुत सारा गिरने लगेगा। एकदम सेंटर में आधा बोतल डाल दो, जैसा कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे डाला, मैंने खुद ज्यादा नहीं डाला। इस बोतल के अंदर अभी आधा लिक्विड जो है बचा रह गया है। और अब आप यहाँ पे देखिएगा यूवी टेम्पर्ड के पीछे एक प्लास्टिक की फिल्म होती है, उसको भी आप हटा देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर हटा दिया, ठीक है। और सिंपली उसको अपने फोन के स्क्रीन पे रख देंगे। एक बार आपने रख दिया तो उसको उठाना बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। अगर आप उठाओगे तो वो खराब हो जाएगा। मैंने ऐसा एक बार करके देखा हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आप उससे बच के रहिए। थोड़ा सा उंगली से इसको दबा के ऊपर और नीचे की ओर ठेल देंगे आगे पीछे, उससे क्या होगा, डस्ट जो एयर है वो एयर इजीली निकल जाएगा और जो यूवी ग्लू है वो पूरे स्क्रीन पे ऑटोमेटिकली फैल जाती है। 10 सेकंड 15 सेकंड लगता है, कोई दिक्कत नहीं होती। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने टैप कर करके इसको पूरे स्क्रीन पे फैला दिया। और जब ये प्रोसेस हो जाएगा तो लास्ट प्रोसेस है यूवी लाइट लगाने का। यूवी लाइट से 5 मिनट तक आप दिखा दो और उसके बाद 10 मिनट के लिए फोन को धूप में रख दो, क्योंकि धूप में सबसे ज्यादा यूवी है। ठीक है, बॉक्स के अंदर आपको यूवी लाइट देखने को मिल जाएगा टेम्पर्ड ग्लास के, तो आपको यूवी लाइट के लिए टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, अब यहाँ पर जो साइड में एक्स्ट्रा ग्लू निकल गया है उसको आप पोंछ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यूवी लाइट 5 मिनट लगाइए, 10 मिनट धूप में रख दीजिए, काम हो जाएगा। अगर आप धूप में रखना नहीं चाहते हैं तो ये यूवी लाइट आपको 15 से 20 मिनट तक इस तरीके से ऊपर नीचे ऊपर नीचे अप्लाई करना पड़ेगा। तो इससे बचने का वही तरीका है। और अगर वो नहीं करना है धूप में रखने वाला तो 15-20 मिनट ऐसे ऐसे करते रहो, अपने आप अप्लाई हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो guys UV tempered glass apply करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको लुक देखने को मिल जाएगा। साइड से फुल कर्व बॉडी है और कहीं से पता नहीं चल रहा है कि यूवी टेम्पर्ड ग्लास अप्लाई हुआ है। और इजीली आप इसको जब चाहे हटा सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगा आपके फ़ोन पर। टच वगैरह एकदम जो है सही से वर्क कर रहा है बिना किसी दिक्कत के। इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दें और भी Moto Edge 40 Neo की वीडियोस देखने के लिए।